भुजंग आसन श्वास छोड़ते हुए पहली वाली स्थिती में आ जाएं अब हतेलियों के बल अपने धर को उठाएं यह करते हुए गहरी श्वास लेना न भूलें इस आसन के तीसरे भाग में आपको घुटने मोड कर धर को हतेलियों के बल उठाना है याद रखिए यहाँ करते समय आपको श्वास अंदर लेना है इस थिती में जितनी देर रुक सकें रुकें